Democracy, इस वीडियो में मैं आपको Democracy का basic concept, basic logic easy way में एग्जांपल के साथ समझाऊंगा और इसकी डेफिनेशन भी बताऊंगा। तो सबसे पहले हम छोटा सा Democracy का इजी वर्ड में कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। Democracy का मतलब होता है जमहूरियत। अभी जमहूरियत क्या होता है? रूल ऑफ मेजोरिटी, मतलब जिधर ज़्यादा से लोग एक हो जाएं, मतलब उनकी डिसीजन मेकिंग एक हो जाए, ज़्यादा से लोग है। अभी क्लास में जो है ना सौ स्टूडेंट हैं, तो टीचर कहता है कि कितने बच्चे कहते हैं कि आज नहीं पढ़ना, साठ बच्चे हाथ खड़ा करके कहते हैं सर हम कहते हैं कि नहीं पढ़ना। तो अभी इधर क्या है, Democracy आ गई है। जो जो साठ लोग हैं उन्होंने एक हो गए हैं, उन साठों लोगों की डिसीजन मेकिंग एक है, उन्होंने एक फैसला किया है, मेजोरिटी एक में आ गई है। तो इसको हम Democracy बोलते हैं कि जो ज़्यादा से लोग मिल के एक फैसला करते हैं, और या ये कह सकते हैं कि एक हुकूमत क्रिएट कर देते हैं, एक सिस्टम गवर्नमेंट का क्रिएट कर देते हैं, उसको हम Democracy बोलते हैं। ये तीन डेफिनेशन है। पहली मैंने आपको बता दी कि पॉपुलेशन जो है ज़्यादा सी मेजोरिटी पॉपुलेशन जिसको वोट देती है और उसको इलेक्ट करके उसको कहती है कि वो सारे काम करे, उसके सुपुर्द सारे काम मुल्क के, स्टेट के, सारी गवर्नमेंट का सिस्टम उसके सुपुर्द कर दिया जाता है, उसको हम कहते हैं Democracy. या सिंपल वर्ड में हम ये कह सकते हैं कि होल पॉपुलेशन का या मेजोरिटी लोगों का किसी पार्टी को वोट दे के सिलेक्ट कर लेना और उसको सारा सिस्टम, अपने मुल्क का सारा कंट्रोल उसके सुपुर्द कर देना, उसको दे देना, ये भी एक Democracy में आ जाता है। मतलब सारे मुल्क का कंट्रोल, सारे सिस्टम्स का कंट्रोल जो है वो उसके हाथ में दे देना। तो कॉमन सी बात है, जब एक पार्टी के हाथ में सारा सिस्टम होगा तो करप्शन भी होगी, और जब उसको सिलेक्ट करने वाले लोग, आप यकीन माने कि पाकिस्तान इंडिया में जो Education रेट है वो बहुत कम है। Education रेट क्या है कि ग्रेजुएशन के जो लोग हैं वो वन परसेंट है, वन से टू परसेंट है पाकिस्तान में। इंडिया में मेरे ख्याल से फाइव, फोर से फाइव परसेंट एजु ग्रेजुएशन के बच्चे हैं। मतलब हर सौ लोगों में से, हर सौ परसेंट में से दो परसेंट आपको एक या दो परसेंट पाकिस्तान में ऐसा मिलेगा जो ग्रेजुएट होगा। और इंडिया में आपको हर सौ लोगों में से चार से पाँच बंदे ऐसे मिलेंगे जो ग्रेजुएट होंगे। तो खुद ही अंदाज़ा लगा लें, जब लोगों के पास Education नहीं होगी, जब लोगों के पास Education ही नहीं, उनके पास नॉलेज ही नहीं, तो वो कैसे अच्छे तरीके से किसी अच्छे लोग को, किसी अच्छे बंदे को, किसी अच्छी पार्टी को, किसी अच्छे सिस्टम को क्रिएट कर पाएंगे। तो मेजोरिटी जो होती है, मेजोरिटी का एक हो जाना, मेजोरिटी का एक रूल ऑफ मेजोरिटी, मतलब ज़्यादा से लोगों का एक हो जाना, इसको हम Democracy बोलते हैं। और इनके फैसले के ऊपर, मतलब ज़्यादा लोग जो फैसला करें इसके ऊपर ही परफॉर्म करना, इसके ऊपर ही अमल करना, इसको हम Democracy बोलते हैं। तो Democracy से पहले मेरे ख्याल से जो है ना, पहले हमें ख़त्म करनी चाहिए, मतलब हमें देखना चाहिए कि हमारे मुल्क में Education होनी चाहिए, क्योंकि Education होगी तो फिर अच्छे तरीके से वोटिंग होगी, अच्छे तरीके से लोग वोट करेंगे। तो आपने खुद ही देखा होना है कि ये जो पार्टीज़ कहती हैं Democracy Democracy, तो ये अनपढ़ लोगों से, जो अभी एजुकेटेड नहीं, अनएजुकेटेड लोगों से वोट लेके ऊपर आई होती हैं, और जब अपनी बारी आती है, जब सिस्टम में लोगों को डालना है, जैसे आर्मी में, जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए, तो उधर फिर Education की बात कर रहे होते हैं कि हमें एजुकेटेड बंदा चाहिए, इतनी तलीम होनी चाहिए, फिर उसको हम रखेंगे। तो लोगों के लोगों की पढ़ाई के बारे में बात नहीं करते, क्योंकि उन्हें पता है अगर लोग पढ़ लिख गए तो हम ऊपर नहीं आ सकते। अगर हमने ऊपर रहना है, हमने पार्टीज़ ऊपर बनानी है, तो हमने Education को नीचे ही रखना है, ज़्यादा Education को नहीं बढ़ने देना, आगे थोड़ा रखना है, थोड़े लोगों तक पढ़ाई पहुँचे। तो उसके बाद अगर Education आ जाई तो उसके बाद अगर करप्शन ख़त्म हो जाए तो फिर Democracy को हम फॉलो करें तो फिर हमारे लिए बेहतर है। I hope आपको Democracy का बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक लॉजिक पता चल गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Good bye.